Hey everyone, welcome to AnuRaj family kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बिना ओवन के तवे पर पिज्ज़ा, वो भी ब्रेड से। और ये पिज्ज़ा हम घर पर ही रखी हुई चीज़ों से बनाने वाले हैं। तो ऐसे ही आप बच्चे जब भी आपकी जिद करें तो झटपट बनाकर उन्हें खिला सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ब्रेड की एक साइड पर खूब सारा बटर लगा देती हूँ और उसके बाद हम इसको दूसरी साइड में पलट लेंगे। उसके बाद हम इसे पर लगाएँगे पिज्ज़ा सॉस। अगर आपके पास पिज्ज़ा सॉस नहीं है तो आप यहाँ पर शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद चटनी लगाने के बाद हम इस पर डाल देंगे खूब सारा चीज़। तो यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ मैं ग्रेट करके डालती हूँ ऐसे, और थोड़े से मैंने कट करके क्यूब में ऐसे रख देती हूँ। तो यहाँ पर आप स्लाइस वगैरह बहुत सारा भी चीज़ आप जैसा आपके पसंद हो वैसे आप डाल सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर लगाएँगे छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज और कटी हुई शिमला मिर्च। अगर आपके पास कॉर्न, ऑलिव ऑयल या जो कुछ भी है ना, कलर वाले शिमला मिर्च, सब कुछ यहाँ पर डाल सकते हैं। और अगर जो कुछ भी आप घर पे अवेलेबल है आपके, उन सब चीज़ों को डालकर आप बना सकते हैं। जो कुछ नहीं है आप उसमें अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं शिमला मिर्च और प्याज रख देती हूँ और ये बहुत ही जल्दी पाँच मिनट में झटपट बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है और साथ में हम कुछ यहाँ पर मसाले डालेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पर मैं काली मिर्च को छिड़क देती हूँ। उसके बाद हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर या फिर चिली फ्लेक्स भी आप डाल सकते हैं। उसके साथ हम थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देते हैं और बस बिल्कुल ही सिंपल चीज़ों से झटपट हमारा ये bread pizza तवे पर ही बिना ओवन के बनकर तैयार हो जाएगा। तो ऐसे आप जब भी आपका खाने का मन करे हो तो बाहर बिल्कुल जाने की ज़रूरत नहीं है या बाहर का जंक फूड अनहेल्दी खाने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही घर पर इसको तैयार कीजिए और बनाकर खाइए। देखिए हमने इसको तैयार कर लिया और यहाँ पर हम tawa पे ले लेते हैं। हमें पहले से गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल धीमी आंच पर हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए बेक करने के लिए रख देंगे। हम इसको ब्रेड को रख देते हैं, उसके बाद हम इसको कवर कर देंगे और पाँच मिनट बाद देखते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा पिज्ज़ा जो है बनकर तैयार हुआ, क्योंकि यहाँ पर मैंने चीज़ को कम ही डाला है क्योंकि मुझे चीज़ कम पसंद है। तो यहाँ पर उतना ज़्यादा आपको नहीं दिखाई देगा, चीज़ आप अपने अनुसार ज़्यादा डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारे पर बढ़िया सा घर पर bread pizza बनकर तैयार है। तो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।